नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ veg roll tikki. ये veg roll tikki बहुत ही स्वादिष्ट होने के साथ साथ बहुत हेल्दी भी है, क्योंकि ये gehun ke aate और सब्जियों से बनी है। आप इसे सुबह के नाश्ते में या फिर शाम के चाय के साथ या फिर लंच में भी इसे किसी ग्रेवी वाली सब्जी के साथ खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये veg roll tikki बनाना। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। यहाँ पे मैंने एक बाउल गेहूं का आटा डाला है। उसके बाद मैंने डाला है आधा चम्मच नमक और इसके बाद मैंने डाला है दो टेबल स्पून कुकिंग ऑयल। और अब मैंने डाल दिया है बहुत छोटे चम्मच से आधे चम्मच बेकिंग सोडा। पिंच में देखेंगे तो चार से पाँच पिंच बेकिंग सोडा मैंने डाला है। इसके बाद मैंने दो बॉयल्ड आलू डाले हैं जिसे मैंने छिल के ग्रेट कर लिए थे और इन सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। जितना हमारा आटा है उसका आधा बॉयल्ड आलू है। और अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा एक डो बना लूँगी। जैसे हम पराठे का डो बनाते हैं सेम वैसा ही डो हमें बनाना है। तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इस तरीके से मैंने डो तैयार कर लिया है। अब हथेली के पिछले हिस्सों से मैं तीन से चार मिनट तक इस डो को मसल मसल के इस तरीके से तैयार कर ली हूँ और अब इसे एक साइड में रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। तब तक हम अपनी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग में मैंने एक फूल गोभी ग्रेट कर ली थी, वो डाल दी है। उसके बाद मैंने दो शिमला मिर्च बहुत बारीक चॉप किया है, उसे डाल दिया है। इसके बाद मैंने दो गाजर ग्रेट करके लिया है, उसे डाल दिया है। और यहाँ पे धनिया पत्ता लिया है मैंने एक चम्मच बड़े चम्मच से और तीन चार हरी मिर्चें। इन सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लिए लेंगे। आप चाहें तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं डाल देती हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा मैंने डाला है ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च का पाउडर और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। नमक डालने के बाद हमें स्टफिंग को देर तक नहीं रखना क्योंकि इसमें पानी रिलीज़ होने लगता है। तो अब हम फटाफट स्टफिंग को भर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा आटा जो है सेट हो चुका है। मैं डालूंगी थोड़ा सा ऑयल ऊपर से और फिर से इसे एक बार मसल लूँगी। अब इस आटे को हम दो हिस्सों में कर देंगे इस तरीके से और एक लोई बना लेंगे। और यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करेंगे ताकि जो हमारा आटा है वो नीचे चपके ना। और इस तरीके से लोई को प्रेस करेंगे और आप देख पा रहे होंगे वीडियो में कि जैसे मैं बेल रही हूँ उसी तरीके से आपको बेलना है। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, और इस तरीके से बेलना है। ये देखिए, इस तरीके से मैं अच्छे से इसे बेल लूँगी और आप देख पा रहे होंगे कि मैंने बहुत मोटा नहीं बेला है, क्योंकि हमें इसे रोल करना है और बहुत मोटा होने की वजह से ये रोल नहीं हो पाएगा। और अब मैं इस पर स्टफिंग रख दूँगी, जो सब्जियों की हमने स्टफिंग बनाई है। इस तरीके से रख देंगे और चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे। आप देख पा रहे होंगे। और चम्मच से ऐसे हम इसे दबा दबा के आटे में सेट कर लेंगे। ये देखिए आटे में अच्छे से सेट हो चुका है ऊपर से दबाने की वजह से, ताकि हमारी स्टफिंग निकले ना। और अब हम एक साइड से इस तरीके से मोड़ेंगे और इसका रोल बना लेंगे। Veg roll tikki बनाने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, आप इस तरीके से बनाएं। और इसे थोड़ा सा हम रोल कर लेंगे। रोल करने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से रोल कर लेते हैं दोनों साइडों से और ऐसे निशान लगा देंगे। और अब हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से कट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने वेज रोल टिक्की कट करके रख ली है। ये देखिए इस तरीके से हाथ पे रखेंगे और हथेली के बीच में रख के इसे प्रेस कर देंगे। ये देखिए यहाँ पे हम हाथ में रख लेते हैं और इसे अब हम प्रेस कर देते हैं इस तरीके से। और आप देख पा रहे होंगे कि कितना अच्छा शेप आ रहा है इसका। बस इसी प्रोसेस से हम सारी टिक्कियों को बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने सारी टिक्कियाँ बना ली हैं। यहाँ पे सारी टिक्कियाँ बन के तैयार हैं। तो गैस पे रख देते हैं फ्राइंग पैन और उसमें डाल देते हैं चार से पाँच टेबल स्पून कुकिंग ऑयल, क्योंकि हम टिक्कियों को सेलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे कुकिंग ऑयल डालने के बाद हम इसे थोड़ा सा गर्म होने देते हैं और इस तरीके से टिक्कियों को इसमें रख लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से रख लेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप टिक्कियों को हाई फ्लेम पे ना सेकें, नहीं तो बाहर से ये जल जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। मीडियम फ्लेम पे टिक्कियों को सेक लेंगे। यहाँ पे देखिए मैं अलट पलट के टिक्कियों को सेक ले रही हूँ। तो ये वेज रोल टिक्की सेकने के लिए आपको इस बात का ध्यान देना होगा कि गैस की फ्लेम को आपको मीडियम पे ही रखना है। मीडियम फ्लेम पे टिक्की अच्छे से दोनों साइडों से अच्छे से सिक जाएगी। और ये देखिए अलट पलट के मैंने टिक्कियों को सेक लिया है, बहुत अच्छा कलर आया है। और अब हमारी जो टिक्की है veg roll tikki सेक के परफेक्ट तैयार है। मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ अलग प्लेट में और सेम प्रोसेस से हम सारी टिक्कियाँ सेक लेंगे। अभी फ्राइंग पैन में जो ऑयल है उसी में सारी टिक्कियाँ सेक के तैयार हो जाएंगी। यहाँ पे मैंने veg roll tikki को सर्व कर लिया है। मैंने सर्व किया है ग्रीन चटनी और टोमेटो केचप के साथ में। आप इसे ग्रेवी वाली सब्जी के साथ या फिर चाय के साथ, ये हमेशा खाए जाने वाला नाश्ता या खाना है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।